Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं साड़ी में फाल लगाना बता रही हूँ। तो देखिए ये मेरा साड़ी है और ये साड़ी दो कलर में है। तो देखिए ऊपर वाला जो ये पार्ट है ये पिंक कलर का है और नीचे इसमें गोल्डन कलर दिया है। तो अगर साड़ी दो कलर में है तो सबसे पहले ये ध्यान देना होता है कि नीचे जो कलर रहता है उसी कलर का हम फाल लेते हैं। तो देखिए इसमें मेरा जो नीचे वाला बॉर्डर दिया है बहुत चौड़ा है। अगर पतला भी बॉर्डर दिया रहता तो भी हम उसी कलर का फाल लगाते जो नीचे के साइड रहता है, ठीक है, भले ही वो चौड़ा हो या पतला हो। तो देखिए इसमें का जो मैं फाल ली हूँ गोल्डन कलर का मैं ली हूँ और इस फाल को मैं रात भर के लिए भिगो करके रखी थी। कॉटन का फाल है, कॉटन का फाल ज़्यादा अच्छा रहता है। तो रात भर के लिए मैं भिगो करके और फिर सुबह उसको सुखा करके मैं अच्छे से इसको आयरन कर ली हूँ। अब मैं इसको साड़ी में लगाऊंगी। तो देखिए फाल में भी उल्टा और सीधा वाला साइड होता है। तो देखिए इसमें जो ऊपर और नीचे थोड़ा थोड़ा फोल्ड करके सिलाई लगाया गया है उसी से पहचान में आता है कि इसमें उल्टा कौन सा है और सीधा कौन सा है। तो जिधर के साइड फोल्ड हुआ है वो वाला साइड हम उसको उल्टा बोलेंगे और जो ऊपर वाला साइड है वो सीधा है। तो जब भी हम फाल लगाते हैं तो जो उसका सीधा वाला साइड रहता है उसको हम ऊपर रखते हैं ताकि जो उसमें सिलाई लगा है वो खुले नहीं हो। तो और किनारे से थोड़ा सा हम फोल्ड करके अच्छे से उसको प्रेस कर लेंगे। जैसे मैं अभी किनारे से फोल्ड की हूँ, थोड़ा सा थोड़ा सा फोल्ड करना है, हाफ इंच के लगभग। साड़ी में फाल लगाने से पहले हम अच्छे से साड़ी का उल्टा और सीधा वाला साइड हम देख लेते हैं। ये जो साड़ी है इसमें तो आंचल में ज़्यादा वर्क दिया है तो ये अच्छे से पहचान में आ जा रहा है कि फाल हमको किस साइड लगाना है। लेकिन बहुत साड़ी ऐसी होती हैं जो प्रिंटेड होती हैं या प्लेन होती हैं तो उसमें पहचान में नहीं आता है। तो अच्छे से उसका उल्टा और सीधा वाला साइड देख लेना है। और जब हम साड़ी पहनते हैं तो जो पार्ट हम सबसे पहले लपेटते हैं उधर के साइड से फाल लगाते हैं तो उसमें का जो नीचे वाला साइड रहता है उधर से लगाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए इस साड़ी का जो नीचे वाला साइड है यानी कि जहाँ से फाल लगाना स्टार्ट करना है ये वाला साइड है। इसमें का जो किनारी है उसको मैं फोल्ड करके सिलाई लगा लूँगी। अगर आपके पास पीको वाला मशीन है तो आप पीको भी कर सकते हैं। मेरा मशीन पीको वाला नहीं है तो मैं फोल्ड करके सिलाई लगा लूँगी। अच्छे से बराबर कटिंग करके फिर फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है। अब देखिए ये फॉल है तो इसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा हम छोड़ते हैं, साड़ी वाला कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ते हैं। उसके बाद से हम नीचे से फाल लगाना स्टार्ट करेंगे। तो नीचे वाला फाल मैं मशीन से लगा रही हूँ। मशीन से लगाने से थोड़ी सी मजबूती इसकी अच्छी हो जाती है और हाथ के अपेक्षा जल्दी फाल लग भी जाता है। तो देखिए यहाँ से मैं फाल लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। मशीन से भी जब लगाते हैं फाल तो जो उसका बड़ा बड़ा वाला टाका रहता है वहाँ उसको सेट करके फिर सिलाई लगा लेते हैं। ज़्यादा छोटा टाका से अगर हम सिलाई लगाएंगे तो थोड़ा सा उसमें सिकुड़न आ जाता है, तो इसीलिए बड़े वाले टाके पर हम उसको सेट कर लेंगे और फिर नीचे का फाल हम मशीन से ही लगा लेंगे।
तो देखिए एक बराबर रखते हुए एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाना है फिनिशिंग के साथ। जैसे हम सुई से एकदम किनारे किनारे लगाते हैं, सेम उसी तरीके से मशीन से भी लगाएंगे। फॉल को और साड़ी को एक बराबर अच्छे से मिलाते हुए रखेंगे और फिर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे ही पूरे साड़ी में सिलाई लगा करके नीचे का फाल अटैच कर लेना है। मशीन से लगाते हैं तो जो इसमें बॉर्डर दिया है, बॉर्डर भी अच्छे से और फिक्स हो जाता है और इसकी फिनिशिंग भी अच्छी लगने लगती है। तो देखिए इसमें किनारे पिंक कलर का दिया था और मैं गोल्डन धागा भी मैं डाली हूँ मशीन में। तो थोड़ा सा जो पिंक कलर है वहाँ मैं बाद में ये वाला धागा मैं निकाल करके और पिंक धागा लगा करके मैं वहाँ सिलाई लगा लूँगी, क्योंकि इसमें ज़्यादा गोल्डन कलर ही दिया था तो मैं गोल्डन धागा मैं डाल ली थी और स्टार्टिंग में थोड़ा सा पिंक है तो उसको मैं बाद में सिलाई कर लूँगी। अभी मैं गोल्डन से ही सिलाई कर ले रही हूँ, बाद में उसको मैं पिंक धागा लगा करके सिल करके और गोल्डन वाला जो धागा है उसको मैं निकाल दूँगी। तो देखिए यहाँ फिनिशिंग के साथ मैं दोनों कपड़ों को बराबर में मिलाते हुए सिलाई मैं लगा ले रही हूँ। देखिए इसमें का जो ऊपर वाला जो फाल का जो ऊपर वाला साइड है उधर के साइड भी हम गोल्डन कलर से ही हम सिलाई लगाएंगे। बहुत साड़ियों में ऐसा होता है कि नीचे बॉर्डर पतला दिया रहता है तो नीचे हम बॉर्डर के अकॉर्डिंग हम धागा लगाते हैं और ऊपर दूसरा कलर रहता है तो उसके अकॉर्डिंग हम धागा चेंज कर देते हैं। लेकिन इसमें बॉर्डर थोड़ा सा चौड़ा है तो दोनों साइड हम गोल्डन धागा से ही फाल लगा लेंगे। लास्ट में सिलाई को थोड़ा सा डबल कर लेना है ताकि सिलाई खुले नहीं। तो नीचे वाला देखिए सिलाई मेरा लग गया है। अब जो इसका बॉर्डर है वो भी अच्छे से फिक्स हो गया है और मजबूती के साथ नीचे वाला फाल भी लग गया है। अब हम ऊपर वाला साइड सिलेंगे। तो देखिए उसके लिए मैं क्या की हूँ, अच्छे से फिनिशिंग के साथ इसको इस तरीके से फोल्ड करके मैं रख ली हूँ। अब ऊपर वाला फाल मैं सुई से लगाऊंगी, तो उसके लिए मैं सबसे पतला वाला सुई ली हूँ। जितना पतला सुई रहेगा उतना ही छोटा छोटा टाका डाल करके फाल लगाने में इजी रहता है। तो सबसे पतला और सबसे छोटा वाला सुई रखते हैं फाल लगाने के लिए। और देखिए धागा में हम नॉट लगाएंगे तो नॉट जो उसका है उसको हम अंदर के साइड कर लेंगे। तो सबसे पहले फॉल को उठा लेंगे और इस तरीके से हम सुई को ऊपर के साइड निकालेंगे तो जो धागा का नॉट है वो अंदर चला जाएगा। अब यहाँ से हम छोटा छोटा टाका डालते हुए हम सिलेंगे। तो देखिए ऊपर वाला जो पार्ट है वो उसमें थोड़ा सा बड़ा भी चल जाएगा, लेकिन जो हम साड़ी वाला पार्ट पकड़ करके और सिल रहे हैं, यानी कि जब हम सुई को नीचे की साइड ले जा रहे हैं तो उधर वाला कपड़ा एकदम थोड़ा थोड़ा पकड़ना है, साड़ी वाला कपड़ा एकदम थोड़ा थोड़ा पकड़ करके और फिर सिलाई लगाना है। तो इसीलिए हम पतला वाला सुई लेते हैं। पतला सुई रहेगा तो एकदम थोड़ा थोड़ा कपड़ा बहुत ही आराम से पकड़ा जाता है उसमें और सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से छोटा छोटा टाका डालते हुए मैं सिलाई लगा रही हूँ। अगर आप मोटी सुई से फॉल लगाएंगे तो उसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी, उसके लिए पतला ही सुई और छोटा वाला सुई लेना ज़रूरी है। तो देखिए इस तरीके से सिलाई मैं लगा रही हूँ। अगर आप तुरपाई करना चाहते हैं तो जब हम तुरपाई करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, नीचे वाला फाल लगा लेंगे और ऊपर का जो फाल मैं अभी लगा रही हूँ तो यहाँ हम बड़ा बड़ा टाका डाल करके पूरे फाल में हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद से हम तुरपाई करते हैं। तो इसमें मैं तुरपाई नहीं कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट इसको इसी तरीके से छोटे छोटे टाका डाल करके मैं सिलाई लगा ले रही हूँ। थोड़ा सा जल्दी है मुझे तो मैं एक बार में ही मैं फाल जल्दी लगा लूँगी, वैसे डबल सिलाई करना पड़ता है। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ देखिए नीचे वाला जो मैं टाका लगा रही हूँ, यानी कि साड़ी को जब मैं पकड़ रही हूँ तो एकदम पीछे की साइड से छोटा छोटा टाका दिखेगा और ऊपर के साइड से थोड़ा सा बड़ा मैं ले रही हूँ, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है ऊपर के साइड से भी, यानी कि फाल वाले साइड से जो दिख रहा है, लेकिन उससे भी छोटा नीचे वाला रखना है, तभी इसकी फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आएगी। तो देखिए साड़ी में यहाँ तक तो पिंक कलर था, अब इसके आगे गोल्डन कलर है, तो यहाँ से मैं धागा चेंज कर दूँगी। तो यहाँ मैं नॉट लगा दूँगी, अच्छे से नॉट लगा लेना है। नॉट लगा करके और फिर धागा चेंज कर लेना है। तो देखिए अब मैं यहाँ से गोल्डन कलर के धागा से मैं सिलाई लगा रही हूँ। तो सेम इसी तरीके से हम पूरे फॉल में हम सिलाई लगाएंगे। फिनिशिंग के साथ छोटा छोटा टाका डालते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो पूरे साड़ी में मैं सिलाई लगा ली हूँ। देखिए यहाँ लास्ट में थोड़ा सा बचा है तो इसको भी मैं सिल करके दिखा दे रही हूँ। अगर आपको जल्दी साड़ी तैयार करना है तो इसी तरीके से फाल लगाइएगा तो जल्दी लग जाएगा, नीचे मशीन से और ऊपर इस तरीके से छोटा छोटा टाका डालते हुए सिलाई लगा लेना है। फिर यहाँ से देखिए अब सुई को हम नीचे की साइड घुमाएंगे और पूरा नीचे तक हम सिलाई लगा लेंगे। तो साइड वाला भी जब हम सिलाई लगाएंगे तो छोटा छोटा ही टाका डालेंगे ताकि सीधा वाले साइड से फिनिशिंग अच्छी लगे इसकी। सीधा वाले साइड से अगर बड़ा बड़ा टाका डाल करके सिले रहते हैं ना तो फिनिशिंग उसकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, देखने में थोड़ी सी गंदी लगती है। तो इसीलिए फिनिशिंग के साथ फाल लगाते हैं। तो देखिए नीचे तक मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब यहाँ भी नॉट लगा लेना है। नॉट लगाने के बाद देखिए इसको मैं सीधा करके आप लोगों को दिखा रही हूँ। बहुत ही जल्दी साड़ी में मैं फाल लगा ली हूँ और बहुत ही फिनिशिंग के साथ, कहीं भी इसमें सिकुड़न नहीं आई है। और ये कॉटन का फाल था तो और ही इसकी फिनिशिंग अच्छी आई है। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.